प्यारे बच्चों, सुप्रभाद, ओनलाइन क्लास में आप सभी का स्वागत है मैं हरिश्चन सिंग कच्छा दस विशे विध्यान अध्याय विद्धो धारा के चुमकी प्रभाव को अध्यान कराने के लिए खुपस्तित हूं इस अध्याय की चतुर्त कच्छा में आज हम कुछ सिच्छण विद्धों की साहता से इस अध्याय का अध्याय कराएंगे इससे पूर्व हमने आपको कुछ सिच्छण विद्धों की साहता से अध्यान कराया था नम्मर एक फ्लेमिंग के हस्नियम, परिनालिगा, कुंडली, विद्धुत मोटर तथा विद्धुत चुम्म की प्रेरण इस मिन्सेव पर हमने आपको अध्यन कराया था इसकी क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज हमने कुछ सिच्छन बिंदु लिये हैं इन सिच्छन बिंदु को लगपथन किसे कहते हैं लगपथन के वाड़े में जानेगे अतिभारण क्या होता है जानेगे भू संपर्गतात का जिन करेंगे विद्धुत जनित जिसे इलेक्टिक जनरेटर आप कहते हैं उसके वाड़े में जानेगे घरे लूप परिपत क्या होते हैं इस इन सिच्छण बिन्दू की साहता से विद्धो धारा के चुमकिय प्रभाव का अध्यन करेंगे आईए हम प्रथम सिच्छण बिन्दू की ओर चलते हैं लग पथन, सौर्ट सर्किटिंग कहते हैं इसको लग पथन क्या होता है लग पथन का अर्थ है तार दो प्रतार के हैं यहां पर एक है विद्धुत मैतार और एक है उदासीन तार विद्दुत मैतार का रंग लाल होता है इस तरह का ये विद्दुत मैतार है ये विद्दुत मैतार जिसमें विद्दुत धारा प्रवायत हो जाती है वो विद्दुत मैतार होता है उदासीन तार काले रंगा होता है ये उदासीन तार हमें लेखा है ये उदासीन तार है ये क्या होता है कि यह दोनों एक दूसरे संपर्ग में आ जाते हैं उदासीन तार और विद्दुत में तार तो उसमें बेहने वाली जो धरा होती है उसका प्रत्रोत जैसे ही संपर्ग में आते हैं उसका प्रत्रोत धीरे से क्या हो जाता है कम हो जाता है जब प्रत्रोत कम हो और अधिक बढ़ने लगेगा परिपत में जब तेजी के साथ प्रवाव बढ़ने लगेगा और प्रद्रोज कम हो जाएगा तो परिपत में जो तार लगे होते हैं वो क्या होने लगेंगे धीरे धीरे गर्म होने लगेगी गर्म होने लगते हैं और इतना गर्म होने लगते ह इसके लग पतन के कारण ही घर में आज या कहीं मार्केट में आप देखें बाजार में आप देखते होंगे तार इस तरह से चिर्चरी की आवाज आती है तो उसका अजिए हो गाया कि आग लगने की संभावना हो जाती है मैंने लिका है विद्वत परिपत में कही पर विद्वत में तथ्था उदासी ना परस पर संपर्कित संपर्कित का मतलब संपर्क में आ जाते हैं, होने बद परिपत का प्रत्रोध कैसा हो गया, प्रत्रोध कम हो गया, संपर्क में आते हैं तो प्रत्रोध कम हो जाता है, और परिपत में धारा की अजिता हो जाती है, बढ़ जाती है, बढ़ जाती है, ऐसा होने पर, एसा होने पर क्या पूसा होने पर परिप्स के तार गर्म हो जाते हैं और लग पथन जहां पर भी तो यह ज़ुड़ रहे हैं या पर भी ओभ रहा है उस इस्थान पर चिंगारी हमने लिखा है चिंगारी आग जैसे रूप ले ले लेती है चिंगारी उत्पन होने लगती है ये क्या कहलाता है लग पतन कहलाता है लग पतन को रोखने के लिए हमें क्या करना चाहिए इसको साथार रहना चाहिए घरों में फ्यूज तार लगा लेना चाहिए आप में जाना फ्यूज तार, कर्लांग, अधिक बाला तार को लगा लेते हैं जिससे ऐसा होता है फ्यूज तार अपने आप जल जाता है और परिपट में धारा प्रवायट होनी बंद हो जाती है तो आप इसका मैं से समझ गए होगी लगपतन का आजाते हैं तो प्रद्णोच कम हो जाता है तो फिस दोत्ढ़ अधिक प्रवायच अधेक प्रवायट होगी तो तार गर्म हो जाएंगे गर्म होने से तार में चिनगारी होगी चिनगारी होने से पर पत्में क्या आग भी लग सकती इस प्रकार से यह अब हम अगले सिच्छन बिंद क्यों चलते हैं अर्ति भारण अर्ति भारण क्या होता है इसका इंग्लिस वर्ड से सुनेंगे तो आप इसका समझ जाएंगे के ओवर्डिंग ओवर्डिंग का पर समते हैं ओवर्ड सक्ति से ज्यादे ज्याद कंदिया गुंश्यिवाद कंदिया है कि Pig बिंदी की प्शक तो चुचाने के लिए हम क्या करते हैं सबसे पहले यह आंकलंग करते हैं कि हमारे घर में क्या कैच कि ये चलेगी तो उसी के अनुसार हम तारों को अपने परपत को विछाते हैं तो ये आंकलम किया जाता है कि घर में किस प्रकार के तार बचाने चाहिए जिससे विद्दध धर्या आये तो आसानी के साथ सबी आपके जो यंत्र हैं जो विद्दुद के यंत्र हैं वो सबी प्रकार से चल सकें में और ये आपने तारों को साधारल बिचाया और उसमें आपने सभी चीजнож सकुने को प्रियोग नवे तो क्या हो जाएगा तार क्या लोनी Emblı ब blueberry क्रों कर जाएंगे और तारों में क्या हो जाएगा अति भारण हो जाएगा उसमें ओवर्लोडिंग हो जाएगी एक एंपियर की धारा प्रवाइद करनी थी चार एंपियर की धारा प्रवाइद कर दी तो क्या हो जाएगा ओवर्लोडिंग हो जाएगा इस प्रकार से हम अपने घरों में परपत क तो इस प्रकार से बिछाते हैं कि पहले उसका आखलंन करें कि इतने एंप्यर की इधारा से हमारे इस इंत्रों को आवश्यक्त है उसे हम ने लिखा है घर के परिपत की वायरिंग वायरिंग करते समें सर्प्रथम घर में होने वाली विद्धूतूर्जा की कि खहपत मैं कितनी विद्धु तूझा की खहपत जाते हैं कि खहपत की ये कि खहपत अधर किया जाता है त revelation जयी ग Reinमिंतव File तरने का मुझा करते हैं इसलिए बाहत तारों का उप्योग किया जाता है जो घर के परपत में प्रवाही होने वाली अधिक्तम धारा बेहन कर सके उसमें अधिक्तम धारा जा सके कि यह किसी कारण बस अधिक्तम धारा प्रवायद हो जाती है किसी कारण से उसमें अधिक्तम धारा प्रवायद हो जाती है तो परपत की तार कैसे होने लगे गर्म होने जगेंगे क्यों गर्म होने जगेंगे कि धारा का मान बढ़ गया है इसलिए परपत की तार गर्म होने ल यह तो यह जाती है और यह सुचेती को चलने बॉपर परिपत्पक ने संथा ऐसे मोज़ें घर के पर्पत की वायरें को हमें सबसे पहले आगलन करना चाहिए कि हमारे घर में कितनी उर्जा विद्दूत उर्जा के खवत है उस साथ उसके अधार पर हमें परपत में तारों को विछाना चाहिए यदि तारों में बिद्द्धरा वहैं हो सकी अर्था यदि अधिक बिद्द्धरा वहेगी तो परिपत में ओ osobलोड्न, अर्था अतिभारं की इसी इसी आ जाती है इसको अधिक समय तक देखें तो इसमें क्या हो जाता आग लपले मिन संभाना उत्पन हो जाती है इसी कहते हैं अत्वारम समझ में आ जाया होगा आपको हम अगले सिच्छन दिन्दु की ओर चलें भूर संपर्ग तार भू माने भूम संपर्ग माने उसके पास तार अर भूम के संपर्ग में जो तार होता है उसे भूर संपर्ग तार कहते हैं इसको इंगलिस में अर्थिन बाईर भी कहते हैं remains इसका अर्ड़ा यह है कि भूशंपर्वतार तार तीन प्रगों में पाई आते हैं मेला रंग के काला रंग और हरे रंग में यह ष्टनपर्वता रंग होता है वो प्रया ह्रेरंगा होता है भूसंपर्वतार की अभस्क्ता इसलिए है कि आपके घरों में विद्दौधध धारा का परिपत होता है से सिस्टल होता है उसमें या याद ई물ूसंपर्वतार लगा है और किसी कार को आप विद्दुधारा के एंतों को आप चला रहे हैं जैसे आप प्रेस कर रहे हैं यह आपको प्रेस के द्वारा आपके अंदर करंट प्रवाइट होता है तो भूसंपर्टार क्या करता है उस करंट को अपने अंदर जमीन में खीच लेता है और आपको विद्दुत धारा का कोही प्रवाव नहीं पड़ता है इसलिए भू संपर्वतार को लगाना आवस्यक होता है इसका रहा होता है हमने देखिए एक कुछ निखा है आपकी लिए यहेवन का विद्दुत रोधी आवलर है विद्दुत रोधी विद्दुत का अधरर के पास अंदर बेला में गेहराई में गेहराई में दवी हुई धात्र की चण जापकी च्छड औस तरा से इस तरह से प्लेट दुमाओं उससे भूशंपर्तार का सठ्पावद्यen जाता है अर्ठास उसकह में जोड़ दिया जाता है और फ्रत्रुभ्त का चारन पत्प्रस्थूत करता है इस प्रकार से भूसंपर्ता को आप समझें कि यह हरेरत का होता है यह हमारे लिए सुरच्छा का काम करता है और यह जमीन के अंदर गहराई में किसी धात की प्लेट या च्छल से संयोजर जुड़ा होता है जिससे हम विद्दुत यंत्रों को चलाते हैं तो यदि कहीं पर के करत्हवी है इस पर बहुत सारे पेड़ पौधे लगे होते हैं इस तरह से यह लगे और सुरस और यहीं पर हमारा क्या है यहीं पर आज घर ya are so a man इस तरह से यह उने घर बना दिया आपका यह घर है जिए घर है जरमें यह दर्वाजा आपका और दर्वाजे घर है यहां पर विविन प्रकार के बिद्द पर्पत लगे हुए हैं तो यहां पर प्रत्वी के अंदर इस तरह से यह प्रत्वी का अंदर भाग है प्रत्वी का भीतरी भाग है यहां से एक तार को लाते हैं हो और इस से संयोजित कर देटें तार को यहाँ पर पुपिये घरों में इसका होना आवश्ये के जिससे इस से विद्दु धारwalk के प्रहाव से उससे इससे बचा जा से के इस प्रकार से हम इस सुसंपर्टार का उप्योग करते हैं इसका क्या कार रहे हैं विद्धु जनित् यांत्र पूर्जा को विद्धुत उर्जा में बदलता है इसे डाइन्पि कहा ärtatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatat तो उसकी बल रेखाएं क्या परिवर्तित होती रहती हैं जिसके कारण कुंडिली हुमने के लिए प्रेरित होती हैं इसे विद्दु जनित्र का सिध्धान्त कहते हैं जब किसी कुंडली को किसी सक्तिसाली चुमकी छेत्र में रखकर गुमाया जाता है तो उसमें चुमकी बलरेखाएं उत्पन होती हैं जो निरंतर दिसा का में परिवर्तित होती रहती हैं उस दिसा परिवर्तित के कारण उसमें प्रेरित विद्दु धारा उत्पन हो जाती है और वो कुंडली भूमने लगती है विद्धो जनित्र में फ्लैमिंग के दाय हान जो आपने बताया था दाय हान के नियम का पालन होता है आई ये हम चित्र को एक बार देखते हैं चित्र में ये N, S और N दो सक्षिसाली चुमक है जब दो सक्षिसाली है तो उनके अंदर सक्षिसाली होगा A, B, C, D एक आईताकार कुंडली है जो आरमेचर कहते हैं ये A, B, C, D एक आईताकार कुंडली है जो इसको आरमेचर कहते हैं यहां से यहां तक एक दुरा होता है जो S1 और S2 S1 यह S1 है और S2 यह कहताते हैं सरफी बले सरफी बले क्या होते हैं यह चले के नुमा आकार के एक बले होते हैं जैसे यह बना हुआ है यह इसके उपर तो यह चले की नुमा होते हैं यह पूरी तरह से इसको क्या क्यों रहते हैं किसे रहते हैं इसको एक्सिल को जो आईता कार कुंडली जाती है उसको कस क्यों रखते हैं इसका कार यह है कि धुरे को इसको एक्सिल को पकल के रखना जिससे इसमें घूमने में इसको क्या हो आसानी हो जाए किसको कुंडली को उसके साथ साथ S1 और S2 के साथ B1 और B2 दो ब्रस होते हैं जो एसमन और S2 को कसके रखते हैं इस प्रकार से इस जनित्र के भाग है नम्मर एक शुमकिय छेत्र पहला यहां से यहां तक यह बीच का जो हिस्सा है वो कहलाता है शुमकिय छेत्र चुमक के बीच का जो छेत्र वो चुमक की छेत्र कहलाता है यह A, B, C, D को प्रकावित करेगा नम्मर दू है आयताकार कुंडली यह इसको आर्मेचल भी कहते हैं आर्मेचल भी कहते हैं नम्मर तीन वीवक सर्पीवल है सर्पीवल है इनका नाम है S1 और S2 हमने चिक्र में दिखाया है यह S1 है और यह S2 है सर्पीवल है नम्मर चार ब्रस यह विद्दु जनित्र के कुछ मुख्य भाग है जो हमने आपको लिखें चुमकी छेत्र हमें आपको बता दिया चुमक के अंदर रखा है कुंडली उसमें चुमकी छेत्र उत्पन होगा अब इसके कार उद्री देखें क्या होती है जब इसको परिपत को इसको तेजी के साथ घुमाये आता है तो A B ऊपर दिशा में जाएगा ऊपर की दिशा में क्योंकि एकॉर्डिंग टू फ्लेमिंग का राइट हैंड भी हम के दाएंग के लिए उनके अनुसार A B जो कुंडली का भाग है वो उपर की ओर जाएगा और सीडी जो इसका भाग है वो नीचे की ओर आएगा इस प्रकार से चुम्म की बल्वे खाएं लगाता क्या करती है दिशा में परिवर्तन करती है और जिसके कारण यांत्रिक उर्जा विद्धूत उर्जा में परिवर्तित होती है हमने यहां पर देखे इसको लेके यहां एक बल्व लगाया है इस प्रकार से इस बल्व का जल करने लगता है क्योंकि विद्धु जनित यांत्री पूर्जा को क्या करता है विद्धु तूर्जा में परिवर्थित करता है यह इसका सिध्धानत है और यह इसकी कार्वदी है तो इस तरह से चुम्ब कीछे हायताकार कुंडली आर्मेचर सर्पीवले ब्रस जो हमने वीवन और वीटु से दर्साय है वो अपना-पना कार करते हैं इस प्रकार से जब इसमें घुमता है तो वीवन से ओकर इसमें धारा प्रवाइद होती है और वीटु से ओकर धारा बाहर की ओर जादी अर्थात वीवन से उपर की ओर और वीटु से ब्रस के नीचे की ओर इसके वो जल्ले लगता है यह इसका कारेश्टी है अब हम घरेलू विद्धुत परपत की ओर चलते हैं घरेलू विद्धुत परपत क्या होते हैं आपने देखा होगा विद्धुत के खंबे होते हैं खंबों से खंबों से विद्धुत धरा ली आती है तार के माध्यां से कहीं-कह इन भी विद्धरा का करनेक्शन होता है तो दोनों तरह से होता है तो गरेलू विद्धत परिपत में घरेलू घर में बिजली की फिटिंग कैसे पर देम किन-किन बातों को हमने ध्यान अगर पर जाहिए वह क्या है हमने यह लिया है। इसमें भूसंपर्ग तार। यह हरे रंग का तार होता है, जो भूम के अंदर जाता है। और भूम से उसको इसमें जो भी सिस्वम चलाए जाएंगे उनसे उनकी सुरच्छा करता है उसके उपर एक कवर चढ़ा होता है उपर जो विद्दुत रोधी होता है उसके उसमा का विद्दुत का कोई प्रवाव नहीं पड़ता है इसको कहते हैं भूसंपर्ग तार यह हरे से रंग का तार होता है प्रत्वी के अंदर निचली गहराही तक यह जाता है किसी चुम के छड़ या प्लेट से संपर्ख कर दिया जाता है अलिकांस था है घरों के पास ही रखका जाता है यह संपर्ग तार है देख रहे हैं आप यह जाता है नममटर भिदुन मै तार भिदुन मै तार इसका रंग लाल होता है इस पर धनातमक आवेस होता है इसका रंग लाल होता है तीसरा थार है उदासीन थार, उदासीन थार ये एक काले लंग का होता है और अब ये तीनों इस तबागार से चलते हैं विद्धुत पदाय बोर्ड बिद्धुत का एक बोर्ड होता है घर में बोर्ड लगाते हैं उसमें एक fuse board लगाते हैं, fuse लगाते हैं, यह विद्दुत धारा अधिक आती है, तो fuse जो लगा होता है, वो अपने आप गल के गिर जाता है, और विद्दुत का जो आगे एक supply होनी है, वो supply बंद हो जाती है, यह विद्दुत प्रदाय board या fuse का कारिय है, इसके बाद आगे की की ओर देखें, विद्दुत मीटर, विद्दुत मीटर सब तारों को अधासीन तार, और विद्दुत में तार को मिटर मिलाते हैं, विद्दुत मापी मिलाते हैं, उसमें क्या होता है, कि हमारे घर में कितनी विद्दुत उपुर्या की खपत है, वो मीटर आपको उसकी र box switch वहाँ पर switch भी लगे होते हैं और इस box लगा होता है उसमें क्या करना है उसमें क्या होता है कि विविन प्रकार के जैसे विल्ली का पंखा चलाना है वल्म जलाना है अन्य चीजी चलानी है तो उसका एक अलग switch बना होता है इससे प्रेस भी चला सकते हैं अधिकांसे भारत पे इन दोनों तारों के बीश 220 वोल्ट का जो धारा है वो प्रवाइद की जाती है अब यह इस तरह से हम बिजली का वल्म यह देखिए हमने जला के दिये हैं और दूसरा switch अन्य उपकरनों का जैसे जिसके ज्यादे लोड पुल रह जाता है जो यह से प्रेस करनी है तो उसका switch हम अलग ऊलग लगा लेते हैं और उसको यहाँ से इस प्रकार से मुक्ष बॉक्स है वहां से जिली का बॉक्स के द्वारा बटन जिसे कहते हैं «Swich को दवाते और आपका उपर हो चल जाता है इस प्रकार से ये घरों में जिली की जो फिटिंग की जाती है उनको ध्यान में रखते हुए बूसंपक्तां जो शरीधा होता है कैसे काले रेंका होता है यह तीन दोनों हीुं मिद्द्धुन्मेतार और fatto ऩे धेक रहे हैं कि यहाँन मीटर्प के बास बोड़ पह जाते हैं और न हों से आगे शी करते यह जाते हैं और इसके साथ विद्दुदारा पृत्येग स्विच की अनुसार अलग-अलग उपकरणों में अलग-अलग स्विच के साथ प्रवाइट होने लगती है स्विच को चलाने के लिए हमें विद्धित रोदी ग्लफ पहनना चाहिए भीगे हातों से स्विच को नहीं पखणनना चाहिए ये इसका विश्य ध्या रखना चाहिए इस प्रकार से विद्वत पर्पत में विद्वत धारा का प्रवाद होता है आज का ग्रहकार है लग पथन से क्या तार्थ करें है हमें आपको बताया था लग पथन प्रस नमर दो अतिभारण किसे कहते हैं प्रश्ण नमर तीन गू संपर्वतार्थ क्या है प्रश्ण नमर चार विद्धुत जनित्र का सिद्धान्त क्या है यह आपके प्रश्ण है ग्रेविज्ञानी ग्रेव कारिक है इनको आप अच्छी तरह से करेंगे आज हमने आपको जो अध्यन कराया है उसी के अंतरगत इन प्रस्णों को लिया है हमने आप आता करते हैं आप इस प्रस्णों को अच्छी तरह से हल करें देंगे प्यारे बच्चों मैं डॉक्टर चारु श्रीला सिंग हिंदी की कक्षा में आप सभी का स्वागत करती हूँ पुने स्रध्धामन भागतीन के साथ आपके समक्ष बच्चों आप देख रहे हैं भागतीन मैंने पहले भी आपको बताया था कि ये पाठ बहुत बड़ा है तो तीन अन्शों में तीन टुकडों में इसे हम पढ़ेंगे आज तीसरा मतलब आज आखरी हम पढ़ने जा रहे हैं हमने अब तक यहां तक पढ़ लिया है किस रधा तरह तरह के उदाहरणों की माध्यम से मन को समझा रही है उनके निराश मन को आशा से भरना चाहती है नव जीवन के लिए प्रेरित कर रही है उत्साह और उमंग की तरंगें जगाना चाह रही है लेकिन मन मानो मन जो होता है वो डूबता रहता है उतराता रहता है लेकिन अंततह क्या होता है और इस प्रसंग में क्या होगा आए अविलंब हम चलते हैं और जानते हैं कि अब क्या होगा क्योंकि मन उने पिछले भाग में यहां तक कह दिया था स्रद्धा से कि तुम्हारी बातें मन में तरंगे जगाती हैं आशा की उत्साह की लेकिन मेरा अनुभाव कहता है कि यह जो जीवन है यह सिर्फ सफलता की कलपना करने वाला एक घर है गेह है पर वास्तविक्ता उससे भिन है और वो कहते हैं मैंने यह अनुभाव से जाना है कि हम जो सोच रहें जो कलपना करते हैं जो सुखत भविसे के सपने देखते हैं वस कहती हैं क्या बातें उनकी होती हैं आइए चलते हैं मुख्य विशय से जुड़ते हैं पुनर और जानते हैं कि आज जो अंश हमें पढ़ना है उसके मूल में जो भाव आएंगे जो केंद्रिय भाव हैं जो प्रधान भाव हैं वो क्या है जो आज हम पढ़ेंगे क्योंकि वि फाशाई एक्ता होती है तो कोई भी विषय बहुत ही आसानी से ग्राह किया जा सकता है तो क्यूंकि ये भाषा आपकी है हर दिन के हमारे और ÀPK की बेविहार की भाषा है तो भहुत ही सरल्ता से बहुत ही सहज़ता से ये पंग्तिया ideological मन मानस तक पोहुचती हो गी और जो इस और मनु के समवाद हैं, निसन देह, जीवन में कई ऐसे पड़ाव आते हैं, जब हम और आप ऐसे ही निराश होते हैं, ऐसे ही हताश होते हैं, और कोई न कोई स्रध्धा जैसा आता है, हम्में नौ चेतना का, नम जीवन का, आशा का और उलास का संचार करता है, वैसे तो ये पंक्तियां कर ही रही है, और किताबें और यह सारे जो प्रसंग हैं, ये जीवन में सबसे अच्छे और सच्छे मित्र होते हैं, ये सब आप जानते हैं, आए और विलंब चलते हैं, सबसे पहले जानलें आज के केंद्रिय भाव, देखे बच्चों, स्रध्धा मन को उल्लास क के साथ कर्म शील बने रहने की प्रेड़ा देते हुए उत्साहित करती है इन भावों को सहेजी कुछ अंश आपके समक्षाएंगे पुनल स्रध्धा के समर्पण का प्रसंग है मानवता को सम्रिद्ध बनाने के लिए उसके अस्तित के रक्षा के लिए उसको बचाने के लिए स्रध्धा अपना समर्पण कर रही है ऐसे भाव और स्रध्धा द्वारा मन को मानवता की विजय का उपाय बताया जा रहा है इनी भावों की भूमी पर रची गई पंक्तियों में आज हमें उतरना है उसके निहतार्थ को जानना है उसको महसूस करना है और जो शिल्प है अ महसूस करते जा रहे हैं आए देखें क्योंकि यहां तक हो गया कि मनुने इतना कहा अब देखते हैं कि मनु की इन बातों को सुनकर स्रध्धा क्या कहती है सबसे पहला जो काम है वो है पाठ का पूरे पाठ मैं नहीं करूंगे मैंने आपको बार-बार बताया है एक दो ही बार-बार पढ़ें कई बार पढ़ें क्योंकि जैसे जैसे हम पाठ करते हैं पाठ करते करते दो से तीन बार जब हम करते हैं तो पंक्तियों के अर्थ जो है उस्वेंग खुलने लगते हैं पाठ के महत्व को हम और आपनकार नहीं सकते आईए पाठ करते हैं फिर इन में नहीं अर्थों की ओर चलेंगे कहा गंतुक ने ससने हैं अरे तुम इतने हुए अधीर हार बैठे जीवन का दाव जीतते मरकर जिसे कोवीर अधभुत पंक्तियां हैं बच्चों हमारे और आपके अंदर भी नौचेतना का संचार करती हुए ध्यान दे तप नहीं केवल जीव अब जब मनु ने इतना समझाने के बाद भी नकारात्मक भाउं से भरी हुई कुछ बातें स्रद्धा के समक्ष रखी तो पुनह स्रद्धा कहती हैं अब क्या कहती हैं ध्यान दे कहा आगंतुक ने ससने हैं आगंतुक यहां कौन है यहां आगंतुक कातात परे स्रद्धा से हैं क्योंकि आप जान रहे हैं कि निर्जन में मनु अकेले एक आंत बैठे हैं और वहां स्रद्धा आती हैं तो आगंतुक स्रद्धा कहा आगंतुक ने ससनेह के साथ आगंतुक अतात स्रद्धा स्रद्धा के साथ कह रही है कोई खीज नहीं है कोई पीडा नहीं बार-बार समझा रही है फिर भी सने के साथ पुना कह रही है क्या कह रही है अरे तुम इतने हुए अधीर हार बैठे जीवन का दाउं कहते हैं तुम इतने अधीर हो गए इतने जीवन से हताश निरास हो गए तुमने अ और बैठे जीवन का दाव कि तुम्हें ऐसा लगता है कि तुम इस जीवन में सब कुछ हार चुके हो जबकि तुम जीवित हो जीतते मर कर जिसको वीर और यह जीवन तो ऐसा है कि इसके दाव को जीतने वाले लोग जो वीर है वो मर कर भी जीत लेते हैं अदभुत अर्थ हैं बच्चों इन पंग्तियों में और जीवन का बहुत बड़ा सार छुपा हुआ है कि जब आप जीवन्त है जब आप में जीवन है नौ चेतना है उल्लास है आशा है उत्सा है और प्राण रहने से ही यह सारी चीज़ें आ सकती हैं तो यहां एक तरह से यह स्नेह के साथ तो कह है कि तुम ने धयर रखो दिया अशा उत्सा हतास इतने जदा हो गए कि तुम जीवित हो लेकिन तुम हारा हुआ अपने को मान रहे हो जब कि मर कर भी वीर जो है वो जीत लेते हैं इस जीवन के दाओं को और तुम अभी जीवी थो तो तुम ऐसी नकारात्मक बाते हैं क्यों कर रहे हो फिर कहती है तब नहीं केवल जीवन सत्य कि तुम क्योंकि तपस्वी का वेश ह तो उन्हें पहले भी उन्होंने तपस्वी कहके संबोधित किया है कहती है तप नहीं केवल जीवन सत्य और कहती है कि सिर्फ तपस्या करना ही जीवन का सत्य सार या जीवन नहीं है सिर्फ तपस्या ही नहीं करूर यह छडिक दीनव सत्य वो कह रही है कि यह जो दीनता है जो के च्वाक्ष इस और की दुख साथ कारूरा के लिए कैसे चलिक बंख स्वासइब के वा थॉड़ी काने कीवाधि करें कैसे होते हैं बुल पुल और स्थिक्तtså है तोwh at नत्षय तो जाता है तो जो इहां चलिक कहा गया कि स्रद्धा कह रही है कि सिर्फ तपस्या करना ही जीवन का सार नहीं है सत्य नहीं है करूड यह चणिक दीन आउसाद यह जो दीनता है यह जो दुख है यह जो हताशा है जो आउसाद है कस्ट है यह कैसा है यह करूडा के भाव कैसा है यह चणिक है चण भरके हैं यह मानव म आशा का संचार आप स्वेंग करना शुरू कर दें तो सारे नकारात्मक भाव स्वतह समाप्त होने लगते हैं ऐसी बात तरल आकांग्षा से है भरा सुरहा आशा का अहलाद पुनह जवाती है तरल आकांग्षा से वो देखे क्या कह रही है तरल आकांग्षा कि जो भरा पड़ा है तरल आकांग्छा से है भरा भरा पड़ा है जीवन सो रहा आशा का अहलाद लेकिन तुम क्या कर दिया है तुमने कि आशा का जो आहलाद है जो खुशी है जो प्रसंदता है वो तुम्हारे अंदर सो रही है तुम इसे जगने दो तुम अपने अंदर के भै को हताशा को निराशा को दूर जाने दो और नोजीवन का संचार होने दो आगे आएए देखें ये भी अधभुत भावों को स्वेंग में समाहित किये पंक्तियां तुन्हें क्योंकि नोचेतना का संचार करना है उनको जगाना है और तरह- तरह के भाव जब बहुत मन दुखी होता है आम जीवन में भी तो बहुत अच्छी बातें में अच्छी नहीं लगती हम बड़ी सरलता से उन्हें समझ नहीं पाती क्योंकि उस समय क्या होता कि जो हमारा मानस होता है जो मन है जो हुर्दय हो बहुत कमजोर पड़ गया होता है हताशा और निराशा लेकिन आप माने कि अगर एक बार आपने सकारात्मक तरीके से सोच लिया तो शारिरिक शक्त भी जो होती है वो नगणे हो जाती है आप अदभ अब इसमरडी कार भी कर लेते हैं बड़ी ही सहस्ता से क्योंकि सब कुछ जो होता है वो यहां हमने जो सोच लिया जो बैठा लिया वैसा ही सब कुछ दिखने लगता है पुने वो एक नवीन माध्यम से एक नए उदाहरण से मनु में चेतना का संचार करना चाहती है और आप देखिया वो प्रकृति को माध्यम बना रहे हैं कहती है प्रकृति के यौवन का स्रिंगार करेंगे कभी न बासी पूल वो कहते हैं क्यों इस तरह निराश हो हतास हो मुर्जाय हुए से दिख रहे हो जो प्रकृति है उसके प्राकृतिक सौंदर का उसके यौवन का उसकी फूब सूर्थी का जो सरिंगार है वह कभी बाषी फूल नहीं करते स्रिंगार के क्योंकि जो बाषी फूल miser ही कैसे उनमें सॉंधर भी उसका फीका हो गया रहता है उसके समढ़ीम घया हूं रहता है वह रस हीन होता वो खिले हुए जो मन को आकर्षित करते हैं जो तन मन को अपनी सुगंध से खीचते हैं अपनी आभा अपनी सौंदरे से आकर्षित करते हैं ऐसे पुस्प प्रकृतिकी प्राकृतिक छटा का उसके यौवन का उसके जीवन का स्रिंगार करते हैं मुर्जाय और बासी लुगो क्या है उनके साथ क्या होता है मिलेंगे वे जाकर अतिशीग्र क्यों बहुत ही जल्दी जाकर मिलेंगे किस से आह उत्सुक है उनको धूल वो धूल में मिलेंगे उनका अस्तित्व ही है कुछ धूल में मिल जाना हो कुछ कर नहीं सकते इसलिए वो बार-बार मन को जगा रही ह पुने देखें, आगे वो क्या कहती हैं, फिर उनको जगाने का ही प्रयास कर रहे हैं, एक तुम यह विस्तृत भूखंड, प्रकृति वैभाव से भरामन, कहती हैं, तुम एक हो, अकेले हो, और यह विस्तृत, यह संपूर, जहां वो बैठे हैं, पूरे को, कि यह पूरा वि जो फीका न पड़े, वो होता है, अमंद, तो कहती हैं कि प्रकृति, वैभाव शाली प्रकृति, जो है अपने संपूर सौंदर के साथ, ऐसे सौंदर के साथ, जो कभी फीका नहीं पड़ेगा, उससे यह सारा भूखंड, यह पूरी प्रकृति भरी पड़ी है, और भोगन वाले एक तुम हो, कर्म का भोग, भोग का कर्म यही जडचीतन का, वो कहती हैं कि कर्म, जो पूर्व में हमने कर्म किये हैं, अच्छे कर्म किये हैं, उन संचित पूर्यों के कारण ही हम पृत्वी के सुखों का भोग करते हैं, कर्म का भोग, पूर्व में संचित जो कर्म ह उसके कारण हम प्रिथवी के सुख्ळ का भोग करते हैं, भोग का कर्म, और भोगते हुए जो अच्छे हम कर्म करते हैं वो फिर पुनह हैं आगे हमें भोगना रहता है, यही भारतिय संस्कृति का मूल है, यहीं सीख में अपने संस्कृत से मिली है, यहीं जडचेतन का नवता की कल्याण के लिए कर्म करते जाएं और फिर वो कहती है यही जड़ चेतन का आनन्द कि यह जो व्रिक्ष है यह जो प्राकृतिक संपदा यह भी यही जड़ चेतन का आनन्द कि यह जड़ है जो व्रिक्ष है वो भी मनुस्यों की भात चैतन्य होकर सिर्फ आनन्द का प्रसार कर रहे हैं, सुगंध दे रहे हैं, पुस्प दे रहे हैं, फल दे रहे हैं, फूल दे रहे हैं, आखिर क्या आशा करते हूं आपसे, वो मनुस्यों की भात ही, अपना वैभव, अपने पास जो है वो उनमुक्त होकर लुटा रहे हैं, तो वो आगाह करते हैं, फिर तुम कैसे असहाय कि तुम तुम अकेले हो और अपने को असहाय मान रहे हो अकेले तुम कैसे असहाय कैसे तुम असहाय हो और अगर मान रहे हो यजन कर सकते तो क्या तुम भूत यग्य यजन अर्थात भूत यग्य क्या तुम कर सकते हो मानवता के कल्यान के लिए यहाँ वश बृद्धी की बात की गई है वो यह कहना चाहिए कि अकेले तुम कैसे असहाय कि अगर तुम मानते हो तुम अकेले हो और असहाय हो तो तुम यजन कैसे कर सकते हो क्योंकि जो भूतियक यह होना है आप जानते हैं कि स्रिष्टी के संचालन के लिए स्त्री और पुरुष ये दो शक्तियां होती है तो यहां वही हो बात कहते हैं क्या तुम कर सकते हैं तुछ विचार और तुम्हारे अंदर ये तुछ ये छोटी गिरी हुई बात कैसे आ गई कि तुम अकेले और असहाय हो यहां अब स्रद्धा अपना समार्पन भाव भी जाहिर करेंगी फिर देखे संबोधित करते हैं कहते हैं तुम तो आकरशण से हीन हो गए और जो व्यक्ति अनदर आ अशा नहीं रखता उससे कोई भी आकरशित नहीं हो अपना आत्मविस्तार किया ही नहीं तुम आत्म केंद्रित हो गए हो जबकि जो हमारी संस्कृत है वो यह सिखाती है कि परमार्थ के लिए दूसरे के लिए अपना जीवन भी समर्पित कर दें चाहे वो कर्म है चाहे अपना धर्म है जो हमारी संस्कृत के मूल में है जो हमें सिखाया जाता है बार बार बताया जाता है समझाया जाता है वो yahe manufacturers कि दूसरे के अर्थ में अपने आपको नहित कर दें अपने आपको लगादे तो कहती है कि तुम तो आत्म विस्तार करी नहीं सके तुम我知道 केंद्रित हो गए हो इसलिए इतने नकार आत्मक भावतु में आ गए हैं आई आगे चले अब देखे वो क्या करती है अब वो स्वयंग का समर्पड कर रही है और कहती है समर्पड लो सेवा का सार सजल संस्रितिका यह पतवार अब मानो जीवन के उत्थान के लिए कल्यान के लिए वंश वृद्धी के लिए स्र समर्पड है अगर आप सेवा करना चाहते हैं तो आप जानते हैं समर्पड भाव के विना सेवा संभव नहीं है तो वो कहते हैं कि जो सेवा का सार है यह समर्पड वो मैं आज तुम्हें समर्पड कर रही हूं स्वयंग को सजल संस्रितिका यह पतवार और मेरा यह जीवन मे आज से यह जीवन उत्सर्ग इसी पदतल में विगत विकार कि आज से जो मेरा यह जीवन है इसका उत्सर्ग इसका उनमेस इसका बढ़ना सब कुछ तुम्हारे जीवन से जुड़ गया है आज से यह जीवन उत्सर्ग मेरा जीवन जो है यह तुम्हारे लिए समर्पित हो गय इसी पदतल में विगत विकार सिर्फ इसी पदतल में तुम्हारे चरणों में मैंने स्वयंग को समर्पित कर दिया है विगत विकार कि जो तुम्हारे विकार थे जो परेशानिया जो चिंता जो भी तुम्हारे अंदर के विकार थे बुराया थी उसको भुला कर मैंने स्वयं के मूल रहस संसृत यानि संसार के जो मूल रहस है वो तुम बन सकते हो तुम बन जाओ तुम ही से फैलेगी वह बेल क्योंकि यह जो बेल है वन्ष बृद्धि की इस संसार को पुनह निरंतर्ता में बनाए रखने की वो तुम्हारे ही द्वारा होना सुनिश्चित है सौरब से भजा यह सुगंधित हो जाए किससे यह किससे सुगंधित क्योंकि निर्जन है सब कुछ और अब दो लोग आ गए हैं तो यह अपना समर्पण कर रही है स्वयंग में मनु को रमड करने के लिए आमंत्रित कर रही है मानों सभःता के उत्थान के लिए मानों के कल ल्याण के लिए यह वन्ष बृद्धि की बात कह रही है तो फिर कहती है विश्व जो है यह विश्व संपूर सुगंधित हो जाए यह सौरब से पुनह भर जाए लेकिन कैसे भरेगा सुमन के खेलो सुंदर खेल सुमन यानि यहां वन्ष के लिए मानों के लिए प्रयूक भर जाए पुनह यह स्रेष्टी संचाली हो जाए आगे देखे और वह देखे फिर क्या कह रही है बार बार वह उनको समझा रही है जगा रही है और क्या तुम सुन्ते नहीं विधाता का मंगल वर्दान थी कि थो कि तुम शक्त के सागर हो शक्ति साली हो तो तुम ही विजई बन सकते हैं इसलिए तुम आगे बढ़ो विश्व में गूज रहा जैगान वो कहती है कि संपूर संसार में विश्व में यही जैगान गूज रहा है कि जो शक्त रखता है वो विजई बनता है इसलिए तुम बिधाता के इस मंगल मई वर्दान को सुनो और आगे बढ़ो किसलिए मानों के कल्याण के लिए उसके उत्थान के लिए नव जीवन के लिए स्रध्धा आमंत्रित कर रही है मनु को फिर कहते हैं डरो मत अरे अमरित संतान अग्रसर है मंगल में व्रिधी वो कहते हैं कि मंगल मई जो व्रिधी है कल्याड कारी वो अग्रसर है वो आगे है तुम्हारे इसलिए डरो मत अम्रित संतान हे देव संतान हे अम्रित संतान तुम बिलकुल मत डरो क्योंकि मंगल मई कल्याड कारी उठान अग्रसर है आगे बढ़ चुकी है पूर आकर्षण जीवन केंद्र खीची आवेगी सकल सम्रित है। वो आकर्षण से उल्लास से भरा हुआ है सौंदर से भरा है तो जब एक बार तुम जीवन तता महसूस करने लगोगे खीची आवेगी सकल सम्रित है। तो यह संपूर जो संसार में इतना वैभव है वो स्वयंग इस जीवन के केंद्र में आकर्षित होकर खीच कर तुम्हारे पास स्वयंग चला आएगा। फिर कहते हैं विधाता की कल्याडी स्रिष्ट सफल हो इस भूतल पर पूर्ण। तो कहते हैं जिए उनकी मंगल मैं स्रिष्ट है कल्याडी स्रिष्ट है उसको सफल करने के लिए आव इस भूतल को फिर से पूर्णता और आहलाद से भर दो पटे सागर बिखरें ग्रह पुंझ जिससे जो यह सागर है जो बिखरा पड़ा है पट जाएगा जब मानव हो जा जाएगे जब शक्ति अरजित कर लोगे आशा और उत्सा से भर जाओगे तो एक दिन ऐसा आएगा कि सागर पट जाएगा और जो हमारे चारो तरफ ग्रह पुंझ बिखरे पड़े हैं वो हमारे लिए अनुकूल हो जाएंगे और ज्वाला मुखियां हो चूर और जो यह व पूर्ण स्रिष्ट में क्या होता है कि कौन यह मानों ही है जो कभी कितना भी टूट जाए कितना भी हार जाए पुनह नवचेतना भर कर खड़ा होता है साहस के साथ तो कहती है कि एक बार जब तुम डर छोड़कर आगे बढ़ोगे तो यह सब कल्याड होगा उन्हें गारी की भात अपने पैरों तले कुचल देगी इस तरह का साहसो भर रही है आज से मानोता की कीर्ति अनिल भूजल में रहे नबंद और कहती है कि तुम आओ अब मैं तुम्हारे समक्षू मैंने समर्पन कर दिया है तो आओ और ताकि इसका जो आनन्द हो संपूर्ण विस्व महसूस कर सके यह मानोता की जो कीर्ति है जो उसका यशोगान है वो अनिल अर्थात हवा भू मतलब पृत्वी धर्ति और जल कि हवा में जल में और इस हो वो फैलती रहे लोग जानते रहें आगे आईए फिर क्या कहती है पाठ लंबा है लेकिन बहुत सहज है क्योंकि भाशाई एकता है तो देखें क्या कहती है जलद के फूटे कितने उत्स द्वीप कच्छक डूबे उत्राएं वो कहती है अभी जो प्रले हुआ उसमें परेशान हो गए लेकिन किन्त वह खड़ी रहे द्रण मूर्ति अभ्यूदय का कर रही उपार फिर भी अपने को और मन को कह रही है वो कि जब वो इतने उत्स फूट गई तने स्रोत निकले तो सब जीव जो है वो एकदम परेशान हो गए सारे द्वीप पुरा संसार और ज कौन मन स्रद्धा वो कह रहे हैं अभ्यूदय का कर रही उपाय और यह जो मानव ही है वो द्रण होकर सब देखता है और पुनह आशा भर कर पुनह एक नवीन उत्थान के उपाय सोचने लगता है यही मानव कहलाता है आए यह अन्तिम अंश हमारे और आपके समक्ष अब क् रही है शक्त के विद्धुत कड जो व्यस्त विकल विखरे हैं हो निरुपाय समन्वे उसका करे समस्त विजयनी मानवता हो जाए वो कहते हैं जो शक्त के विद्धुत कड है वो हर तरफ जो व्यस्त विकल विखरे हैं हो जो हर तरफ विखरे हैं फैले हैं चाहे प्रकृति सका है कि विद्धुत कड़ों से यह शक्त कड़ों से सब बिखरेगा औरुंसे ही मिलकर बनी है यह सरिष्टी और अपने को और मनू को भी उप्रकारांतर से ले रही हैं और कहती हैं कि सकत के विद्धुत कड़ जो वेस्ट हैं जो इधर Network अधेर्ब बिखरे हैं निरुपाय जिनका कोई उपयोग नहीं है वो निरुपाय होकर बिखरे हो कुछ नहीं कर सकते तो आप क्या करें मनुसे कहती है समन्वे उसका करें समत्विजईनी मानवता हो जाए कि आये मिलकर उनका समन्वे करें उनको एक कर दें जिससे जो ये मानवता है जो म और मानवता क्योंकि यही है जो कभी नहीं हारती जो हर परिस्थित में उठकर खड़ी होती है तो मानवता की विजय की बात कर रही है और इसी मानवता की विजय के लिए वो अपना समरपड़ भी करती है इतना अंशा में और आपको पढ़ना था आएए आगे और चलते हैं इ देखते हैं इसमें क्या है काब्यगत सौंदर स्रध्धा के माध्यम से कर्म का संदेश दिया गया है विश्व कल्याण और विश्व निर्माड के लिए समन्वय की ब्यापक भावना पेक्षित है ये बातें बताई गई भाशा आप जानी रहें संस्कृत निष्ट खड़ी बोली है रस शांत है शब्द सक्ति लक्षणा गुड़ प्रसाद और चंद जो है वो सूलह मात्राओं का स्रिंगार चंद आईए बच्चों अपने अभीष्ट की ओर चलते हैं मूल्यांकन की ओर चलते हैं आप सभी जानते हैं कि बिना मूल्यांकन के बिना इस सदे कि हम अपने लक्ष में कितने ज्यादा सफ़ल हुए हैं और जो हमने निर्धारित किया था उसे हमने कितना साधा है अपने लच्च को यह हम और आप मूल्यांकन के माध्यम से जानते हैं देखे क्या है पद्यांश के पाठ और कवी का नाम लिखिए जितने हो सके आप अवश्य करें रेखांकित अंश की व्याख्या करें इन पंक्तियों में स्रध्धा ने मनु को किसका उपाय बताया है जो आखरी पंक्तियां मैं उन्हीं को देती हूँ देखे उसी में शक्त के विद्धुतकर जो व्यस्त बिकल बिखरे हैं हो निरुपाय इस एक पंक्ति का आपको भाव स्पष्ट करना है और आखरी स्रध्धा के अनुसार मानव कब तक शक्त हीन बना रहता है और यदि वह सभी उपायों से समन्मित हो जाए तो इसके क्या परिणाम होंगे आपने स उस शिल्प सौंदर्य को उस कहन के ढंग को उस शैली को उस मानो मनोभाओं के अदभुत चित्रन को जिसके लिए कामायनी आज भी आधुने क्यूग के महा कावियों में शीर्ष पर है हम प्रसाद की कावे कला पर बार बार कई बार मुग्द हुए हैं आज के लिए बस इत कर दो